तो नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ Realme C31 मोबाइल में fingerprint lock कैसे लगा जाता है यानि screen fingerprint lock कैसे लगा जाता है चलिए दोस्तो मैं आपको बता देता हूँ इसके लिए friends आपको करना क्या होगा आप अपने mobile के दोस्तो setting को open कर लिजे मोबाइल की setting open होने के बाद friends आपको scroll down करना है उसके बाद यहाँ पर security का δोस्तो option देखने को मिल जाएगा इस पर आप klik कर दिजे उसके बाद यहाँ पर fingerprint का दोस्तो option देखने को मिल जाएगा इस पर आप click कर दीजे अब friends यहाँ पर जो भी आपके mobile का screen lock है वो दोस्तो अपना आप डाल दीजे डालने के बाद यहाँ पर next का दोस्तो option दिखाई देगा इस पर आप click कर दीजे अब आपके power button में fingerprint sensor होगा तो अपना finger जो है इस power button में दोस्तो टच करते रहना है जब तक दोस्तो यह line पूरी नहीं हो जाती है तो मैं फटा फट जो है टच कर लेता हूँ इसमें अपना finger अब यहाँ पर दोस्तो देखें पूरा complete हो चुका है अब यहाँ पर done का option आ रहा done का option पर आप click कर दीजे बस आपके में fingerprint lock successfully लग चुका है